दोस्तों नमस्कार, आज बात करेंगे Kuldeep Yadav की, एक ऐसे खिलाड़ी की जिसने cricket में जो है बहुत ही पेशेंस रखा है। अगर उनको टीम से हटा दिया गया तब भी उससे विचलित नहीं हुए, और जो जिसे कहते हैं टेम्परामेंट उनमें गजब का है, और टेम्परामेंटल भी हैं वो, क्योंकि कई बार उनके टेम्परामेंट जो है प्रभावित अगर हो जाए या कप्तान से उन्हें उचित मार्गदर्शन ना मिले या उपेक्षा मिले या कभी डांट मिले तो उसका असर जो है Kuldeep Yadav पर बहुत ज्यादा होता है, नॉर्मल खिलाड़ी से भी कहीं ज्यादा। लेकिन यदि कप्तान से थोड़ा सा पुश मिल जाए तो फिर तो कहना ही क्या। महेंद्र सिंह धोनी जब कप्तान थे तो उनकी, उनके खेल में यही निखार देखने को मिला था। ऐसे ही आप याद कीजिए आईपीएल में जब ऋषभ पंत कप्तान थे दिल्ली कैपिटल्स के, तब भी इन्होंने बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया था, आला दर्जे का प्रदर्शन किया था। पहले तीन चार मैचों में तो वो मैन ऑफ द मैच भी बने थे अपने शानदार प्रदर्शन से। अब उनके बारे में एक बहुत ही रोचक आंकड़ा मैंने ढूंढा है और वो मैं आपसे शेयर करूंगा, क्योंकि 2017 से 2021 के बीच में जो उनका परफॉर्मेंस था और 2022-23 का जो परफॉर्मेंस है, दोनों में काफी फर्क है, थोड़ा नहीं काफी फर्क है। तब इन्होंने, मैं 2017 से 2021 का परफॉर्मेंस की बात करूं, तब इन्होंने पैंसठ मैच खेले थे, 107 विकेट चटकाए, 28.34 का इनका और जो है औसत रहा था और 25 रन देकर 6 विकेट नॉटिंघम में खेले गए मुकाबले में इन्होंने चटकाए थे। 4 विकेट जो है, 4 विकेट हॉल जो है इन्होंने 5 बार किया और इसके अलावा Strike rate इनका 32.5 का और इकोनॉमी इनकी थी 5.22 की। अब आइए आप 2022 और 2023 का, इसमें इनका, इनको 17 विकेट मिले हैं दो हज़ार बाईस तेईस में और इकतीस सत्रह मैच हैं इन्होंने खेले हैं, 31 विकेट इनको हासिल हुए हैं। जब इनका औसत पहले 28.34 का रहता था, अब इनका औसत जो है दो इक्कीस दशमलव एक छह का है, मतलब औसत में बहुत ही जबरदस्त सुधार। चार रन देकर, छह रन देकर 4 विकेट इनका बेस्ट, जो कि वेस्ट इंडीज के खिलाफ इन्होंने इस दौरान किया। और इसके अलावा इन्होंने 2 बार 4 विकेट हॉल किया। जो इनका Strike rate 32.5 रहता था उसको भी इन्होंने बहुत improve किया है और वहां ये ले आए हैं चौबीस दशमलव नौ पांच, चौबीस दशमलव नौ पर ले आए हैं। और वहीं इकोनॉमी जो 5.22 थी वो 5.09 हो गई है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस खिलाड़ी ने कितना इन 2 वर्षों में अपने प्रदर्शन में लगातार सुधार किया है। 2023 में देखें तो इस खिलाड़ी ने 9 मैच खेले हैं, 19 विकेट चटकाए हैं कुल मिलाकर, और कुल मिलाकर भारत ने भी इस दौरान जो है 10 मैच खेले हैं, 10 में से 9 मैचों में इन्हें खेलने का मौका मिला है। एक श्रीलंका के खिलाफ मुकाबले में ये नहीं खेले थे या नहीं खिलाया गया था, बाकी ये लगातार वनडे टीम के स्कीम ऑफ थिंग्स में हैं, सभी मुकाबले ये खेलते रहे हैं। ये अकेले भारतीय ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने वनडे cricket में एक नहीं दो दो हैट्रिक की हैं, एक कोलकाता में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और दूसरी इन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाफ विशाखापत्तनम में हैट्रिक की थी। तो इस तरह से ये इनके नाम एक रिकॉर्ड है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि ये खिलाड़ी के साथ बदकिस्मती देखिए, अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं लेकिन उसके बावजूद इनको टीम से बाहर कर दिया जाता है। बांग्लादेश का टेस्ट मैच याद कीजिए जहां इन्होंने आठ विकेट चटकाए थे, 40 रन की पारी खेली थी, मैन ऑफ द मैच बने थे, उसके बावजूद अगले टेस्ट में ये भारतीय टीम के सदस्य नहीं थे। तो ये सारी कुछ इनके साथ ज्यादा रहा है। कप्तान के साथ ट्यूनिंग बैठना इनका बहुत जरूरी है, कप्तान को इन पर भरोसा होना चाहिए, ये बहुत ही अहम होगा। और सबसे अच्छी बात जो इनकी अभी जो चेंज आया है इनकी गेंदबाजी में, हल्का फ्लाइट करते हैं, बहुत ज्यादा फ्लाइट नहीं कर रहे हैं, गेंद इनकी ड्रिफ्ट होती है, टिप्पा पड़कर बहुत तेजी के साथ जाती है, जैसे कि रविंद्र जडेजा का जो मेन वेपन होता है वो इन्होंने अपना लिया है एक तरह से। और लेंथ पर बहुत कंट्रोल है, अगर एक जगह गेंद डालनी है तो ये वहीं पर ही गेंद डालेंगे। और दूसरी बड़ी बात जो इनकी गेंदबाजी में देखने को मिली है वो है कि वो ज्यादा से ज्यादा बल्लेबाज को खिलाने की कोशिश करते हैं, उलझाने की कोशिश नहीं करते, खिलाने की कोशिश करते हैं। उसी प्रयास में बल्लेबाज जो है कई बार इन पर शॉट खेलते हैं। इनके जो आउट होने वाली जो जगहें हैं जहां पर ये विकेट चटकाते हैं, जो कैच आउट कराते हैं, वो है काउ कॉर्नर से लेकर पूरा राउंड लगा लीजिए आप, आधा राउंड वो है यहां से काउ कॉर्नर और उधर एक्स्ट्रा कवर। इस दिशा में इनके कैच बहुत ज्यादा जाते हैं इनकी गेंदों पर। और इसके अलावा इन्होंने बोल्ड जो है 2023 में पांच खिलाड़ियों को इन्होंने बोल्ड किया, सात खिलाड़ियों को एलबीडब्ल्यू आउट किया। इससे यह भी अंदाजा लगता है कि ये इनकी गेंदें अब ज्यादा सीधी रहती है, मिडिल और ऑफ स्टंप की गेंद होती है, लाइन होती है, वहीं से ये चकमा देते हैं और गेंद ड्रिफ्ट होती है अंदर बहुत तेजी के साथ आती है, जिस पर ये विकेट चटकाते हैं। न्यूजीलैंड में और साउथ अफ्रीका में इन्हें बहुत कामयाबी मिली है। विदेश की धरती की मैं बात कर रहा हूं। इस बार तो खैर नौ मैच इन्होंने सारे भारत में ही खेले हैं, लेकिन विदेश में भी इनका परफॉर्मेंस खास तौर पर न्यूजीलैंड में और साउथ अफ्रीका में बहुत अच्छा रहा है और ऑस्ट्रेलिया में भी इन्होंने प्रभावित किया है। तो इस खिलाड़ी से अब बहुत उम्मीदें बंधी हैं और इस बार इन्होंने श्रीलंका, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और अब वेस्ट इंडीज, ये चार ऐसी टीमें हैं जिनके खिलाफ इन्होंने 2023 में गेंदबाजी की है। तो उम्मीद कीजिए कि ये खिलाड़ी इस बार World Cup के लिए जो है अपनी टीम में फाइनल इलेवन में जगह बनाने में कामयाब हो पाएगा और भारतीय टीम का ये ट्रंप कार्ड साबित होगा, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि 2019 के World Cup में काफी प्रभावशाली गेंदबाजी इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिली थी। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।